स्वागत है आपका मेरे चैनल लीगल क्लिनिक में। इस वीडियो में हम बात करेंगे IPC की धारा 90 और इक्यानवे के बारे में, यानी section 90 और 91 के बारे में। इस धारा के अंतर्गत वह सहमति आती है जिसके संबंध में यह ज्ञात हो कि वह किसी डर या किसी धोखे से नहीं ली गई है। इसका मतलब ये है कि कोई भी सहमति ऐसी सहमति नहीं है जो किसी डर से या धोखे से या कोई नुकसान पहुंचाकर ली गई है। और जो काम करने वाला व्यक्ति है उसे पूरी तरह से ये पता हो और उसके पास ये विश्वास करने का कारण भी हो कि उसने डर से या कोई किसी धोखे से उसने यह सहमति प्राप्त की है, या वह सहमति ऐसे व्यक्ति द्वारा दी गई हो जो दिमागी रूप से कमज़ोर हो या फिर नशे में हो और और वह यह डिसाइड करने में असमर्थ है कि वो जो भी कर रहा है वह सही है या गलत है, या फिर यह सहमति किसी 12 वर्ष से कम आयु के बच्चे ने दी है तो ऐसी कोई भी सहमति को सहमति नहीं माना जाएगा। IPC की धारा 91 ये कहती है कि ऐसे कार्यों का अपवर्जन जो कारित अपहानि के बिना भी स्वतः अपराध है, यानी कोई भी अगर कार्य किया गया है और उससे जो भी आप काम कर रहे हो वो अपने आप में एक अपराध ही है, चाहे उससे कोई हानि हुई हो या नहीं हुई हुई, वो अपराध ही माना जाएगा। इसका मतलब यह है कि यदि आपने कोई ऐसा काम किया है जो हमारे कानून के अंतर्गत अपराध ही है, चाहे उस अपराध से किसी का फ़ायदा हुआ हो या ना हुआ हो, उस उस काम को अपराध ही माना जाएगा और उस अपराध का बचाव IPC की धारा 87, 88 और 89 के अंतर्गत कोई भी उसको बचाव नहीं मिलेगा। इस धारा में उदाहरण गर्भपात का आता है। जब तक किसी औरत का गर्भपात उसकी जान को बचाने के लिए सद्भावपूर्वक नहीं किया गया है, तब तक यह गर्भपात हमारे देश के कानून के अंतर्गत अपराध ही माना जाता है, चाहे डॉक्टर उस औरत की किसी भी फायदे या हानि के लिए कर रहा हो, वह कार्य अगर हमारे कानून में अपराध है तो फिर वो अपराध ही माना जाएगा। इसलिए डॉक्टर द्वारा किया गया गर्भपात सिवाय इस कंडीशन के कि यह गर्भपात उस औरत की मृत्यु को बचाने के लिए नहीं किया गया है तो यह अपराध ही माना जाएगा। तो यह थी जानकारी आईपीसी के section 90 और 91 के बारे में। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा। धन्यवाद देखने के लिए, अपना ध्यान रखें। नमस्ते।